नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा इस विडियो में हम डिस्कस करेंगे की अलबेंडाजोल सिरप का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है अलबेंडा जोल सिरप को कैसे लेना चाहिए और अलबेंडा जोल सिरप की वज़से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे कि अलबेंडा जोल सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन conditions में अलबेंडा जोल सिरप को लेना recommended नहीं होता है अलबेंडा जोल सिरप का उपयोग पेट में कीडों को मारने के लिए किया जाता है पेट में कीडों की समस्या सबसे अधिक बच्चों में होती है बच्चों के पेट में कीडे होना एक सामान्य बात है लेकिन पेट में कीडे, बड़ो को भी या किसी भी उम्र के व्यक्ति को हो सकते हैं. पेट के कीडे भोजन से विटामिन्स, मिनरल्स और एनरजी सोख लेते हैं. और पेट में कीडे होने पर व्यक्ति को खाया पिया अच्छी तरह से नहीं लगता है. जिसकी वज़से शरीर मे पेट में कमजोरी होना, वजन का कम होना, पेट में दर्ब और भूप कम लगना आदी लक्षन पेट में कीडे होने पर हो सकते हैं। आपका डॉक्टर स्टूल टेस्ट करवा सकता है। स्टूल टेस्ट की मदद से आपका डॉक्टर यहां आसानी से पता लगा सकता है कि आपको पेट में कीडो की समस्या है या नहीं। से पेट के कीडों में एनरजी की कमी हो जाती है और पेट के कीडे मर जाते हैं। हम डिसकस करेंगे की अलबेंडा जोल सिरप की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में अलबेंडा जोल सिरप की वज़से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में अलबेंडा जोल सिरप की वज़से कुछ सामान्य साइड इफेक्स हो सकते हैं। जैसे पेट में दर्द, सिरदर्द, उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना और अस्थाई तौर पर हैर लोस हो सकता है। इसके अलावा अलबेंडा जोल सिरप अस्थाई तौर पर वाइट ब्लड सेल्स और प्लेटलेट्स के लेवल को कम कर सकती है। अगर अलबेंडा जोल सिरप को लेने के बाद बुखार, खासी, गले में खराश, कमर में दर्द या पेशाप करते समय दर्द होता है। तो तुरंथ ही डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि अलबेंडा जोल सिरप को कैसे लेना रेकमेंडेड होता है। अलबेंडा जोल सिरप को फैटी भोजन करने के बाद लेना रेकमेंडेड होता है। फैती भोजन का मतलब है कि जिसमें फैट का लेवल ज्यादा हो जैसे घी, दूद, अंडे आदी. दो वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर बच्चों को डॉक्तर पेट में कीडो को साफ करने के लिए 10 मिलिलीटर अलबेंडाजोल सिरप को केवल एक ही बार और रात को सोते समय लेने की सलाह देते हैं. पेट में कीडो की समस्या ज्यादा गंभीर होने पर कुछ बच्चों को डॉक्तर तीन सप्ता बाद अलबेंडाजोल सिरप को दोबारा भी लेने की सलाह दे सकते हैं. दो वर्ष से कम उम्र के बच्चों को अलबेंडा जोल सिरप को डॉक्तर की सला के बिना नहीं लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि अलबेंडा जोल सिरप को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए। लिवर की कोई गंभीर बीमारी होने पर और शरीर में खून की कमी ज्यादा गंभीर होने पर अलबेंडा जोल सिरप को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सला के बिना अलबेंडा जोल सिरप को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका अलबेंडा जोल सिरफ से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं